Let's do question no.9 of exercise 3a that is linear equation in two variables. Question no.9 is solve each of the following system of equations graphically. हमी graphically ही solve करना है. इसका मतलब x और y का ऐसा point निकालना है जो दोनों equations को satisfy करे. चलिए करते हैं. तो पहली equation है 2x plus 3y minus 4 equals to 0. तो यहाँ पे हम इस minus 4 को इधर ले आएंगे. तो क्या हैगा 2x plus 3y equals to 4 हो गया. प्लस का हो गया 4. अब grid बनाएंगे. x और y की values रखने के लिए हमने grid बना ली. और यहाँ पे लिख दिया x और यहाँ पे लिख दिया y. अब क्या-क्या values रख सकते हैं? देखिए अगर मैं यहाँ पे y को 0 रख दूँ तो x की value easily निकल जाएगी क्योंकि 4 easily 2 से divide हो जाएगा. तो हमने रिखा putting y equals to 0. तो यहाँ है 2x plus 3 into 0 equals to 4. तो यहाँ आगे 2x equals to 4. x कितना आ गया? 4 upon 2. तो हमने लिख लिया अगर y 0 है तो x आया 2. इसी तरीके से अगर मैं y की value 1 रखती हूं. तो यह इधर minus को जाएगा. 4 minus 3, 1 आया और 1 by 2 आजाएगे x की value. तो that is 0.5 तो easily sort out है. तो हमने रिखी putting y equals to 1. तो यहाँ है 2x plus 3 into 1 equals to 4. तो 2x plus 3 equals to 4. तो 2x की value कितनी आ गया? 4 minus 3. तो यह आ गया हमारा 2x equals to 1. x आ गया 1 upon 2. और we can say that 0.5. तो यहाँ लिख दिया हमने y अगर 1 है तो x है 0.5. आप x की value और क्या रख सकते है या y की value क्या रख सकते है? देखिए, अगर y की value में 2 रखती हूँ. तो यहाँ जाएगा 6. यह इदर minus में हो जाएगा, तो easily divide हो जाएगा. तो putting y equals to 2. तो यहाँ है 2x plus 3 into 2 equals to 4. तो 2x plus 6 equals to 4. तो 2x कितना गया? 4 minus 6. 2x equals to minus 2 आगया. तो x की value कितनी आगया? minus 2 upon 2. that is minus 1. तो अगर y 2 रखा तो x आया हमारा minus 1. next equation solve करते हैं. दूसरी equation है हमारी. 3x minus y plus 5 equals to 0. अब यह इधर ले आएगे. तो क्या आएगा? यहाँ गया? 3x minus y equals to minus 5. तो grid बनाएंगे x of y की values रखने के लिए. यहाँ x की values यहाँ y की values. आप देखिए x की value अगर हम 0 रखते हैं. तो y आ जाएगा हमारा 5. 5 राइट तो putting x equals to 0. तो यह आया. 3 into 0 minus y equals to minus 5. तो minus y कितना आ गया? minus 5. तो minus minus cancel हो गया. तो y आ गया हमारा 5. तो हम लिख सकते हैं. x 0 है तो y 5 है. इसी तरीके से x 1 रखते हैं. putting x equals to 1. तो यह आया. 3 into 1 minus y equals to minus 5. 3 minus y equals to minus 5. तो minus y कितना आ गया? minus 5 minus 3. तो यह आ गया. minus y equals to minus 8. minus minus cancel हो गया. तो y आ गया हमारा 8. तो हमने x 1 रखा. तो y आ रहा है हमारा 8. अगर y की जिगह हम 0 रखेंगे. तो 5 upon 3 आएगा minus का. तो वो sort out नहीं हो पाएगा. फ्राक्शन में आएगा. क्योंकि 1 रखेंगे. तो 4 upon 3 आएगा. वो भी फ्राक्शन में आएगा. उसलेस है. अब हम 2 रखते हैं y को. तो क्या आएगा? देखिए. तो 3x के तो minus का 3. तो x कितना आ गया? minus का 3 upon 3. तो यह आ गया minus का 1. तो हमने रखा y अगर 2 रखा. तो x आ गया minus 1. चली graph plot करते हैं. देखिए. अब एक चीज अब ध्यान दीजेगा graph plot करने से पहले. कि यहाँ पे तो 1 1 का difference है. और y में 2 2 का difference है. लेकिन यह चीज हमेशा ध् अगर एक तरफा x का 1 1 का difference है. तो दूसरी तरफ भी 1 1 का difference होना चाहिए. इसलिए जब मैंने y axis पर 2 2 का difference बनाया है. तो y negative side भी 2 2 का difference बनाया है. अब देखिए. यह हमारी equation first है. और यह हमारी equation second है. और यह first equation के coordinates है. और यह second equation के coordinates है. चलीए plot करते हैं. अब देखिए. x अगर 2 होगा. अगर if y 0. तो y अगर 0 है. तो x 2 होगा. यह point आ गया. तो हमने यहां पर point plot किया. x 2 and y 0. next point देखिए. x अगर 0.5 है. तो y 1 है. x अगर 0.5 है. तो y 1 है. यह आ गया. तो हमने इसको यहां plot कर दिया. 0.5 and 1. next देखिए. x अगर minus 1 है. तो y 2 है. तो यह आ गया. point x अगर minus 1 है. तो y 2 है. तो हम एक line draw करते हैं. तीनो points को join करते हैं एक line draw की. और उस पर लिख दिया कि कौन सी line है. तो यह थी 2x plus 3y minus 4 equals to 0. next देखते हैं. next equation में कह रहा है. x 0 है तो y 5 है. x 0 है तो y 5 है. तो यह वाला point आ गया. प्लस का 5. तो हमने यहां पर mark किया. x 0 है तो y 5 है. next कह रहा है. x 1 है तो y 8 है. x 1 है तो y 8 है. यह वाला point. तो यहां plot कर दिया हमने x 1 तो y 8. next point कह रहा है. x minus 1 है तो y 2 है. x minus 1 है. तो y 2 है. यह already plot है. तो हम line ड्रॉ करते हैं. तो यहां से हमने तीनो points को मिलाते हैं अपने एक line कीजी. और हमने इसको लिख दिया. line कौनसी थी यह? 3x minus y plus 5 equals to 0. अब हम x of y की coordinates निकाल लेते. तो देखिए x की तरफ कितना जा रहा है? यह minus 1 और y की तरफ देखेंगे तो 2 है. तो हम यहां लेक देंगे x हमारा है minus 1 और y है हमारा तो हमारा है तो हमारा है झाल झाल